सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के इस घंटी के निशान के साथ, ताकि नए स्मार्टफोन की Comparison की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ सैमसंग की तरफ से दो मोबाइल्स जो भी हाल ही में लॉन्च हुए थे। एक है सैमसंग का M11, दूसरा है सैमसंग का M21। दोस्तों M21 की कीमत है चौदह हज़ार और M11 आपको मिल जाएगा तेरह हज़ार में। तो दोनों में सिर्फ एक हज़ार का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में Comparison करके आपको बताऊंगा कि आपको तेरह हज़ार में M11 लेना चाहिए, एक हज़ार सस्ता, या फिर M21। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं चौदह हज़ार में M21 के साथ क्या क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, ऊपर की तरफ रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें आपको अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। कमी यह है कवर नहीं दिया गया है इसके साथ। मोबाइल मिलता है एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ थोड़ी सी कम है, बाकी क्वालिटी अच्छी है और इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। अगर इसकी लेंथ और ज़्यादा अच्छी होती तो काफ़ी बढ़िया रहता। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में चार्जर। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब दोस्तों इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक पंद्रह वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। वैसे तो आजकल आपको तीस वाट के फास्ट चार्जर भी देखने को मिल जाते हैं इस रेंज में, लेकिन इस मोबाइल के साथ पंद्रह वाट का दिया गया है। तो ये सारा सामान आपको दिया गया है सैमसंग के M21 के साथ। रेट के हिसाब से देखा जाए तो नॉर्मल ही कंटेंट्स मिलते हैं बॉक्स के अंदर। चलिए देखते हैं अगर आप एक हज़ार और कम खर्च करते हैं तो कितना फ़र्क दिया गया है M11 में। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, इसमें भी आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें आपको अंदर की तरफ रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसमें भी वही कमी है, कवर नहीं दिया गया। मोबाइल का डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको वैसे ही डेटा केबल मिलती है वाइट कलर में। इसकी भी लेंथ थोड़ी सी कम है M21 की तरह। बाकी इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है। क्वालिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है बिल्कुल उसी तरीके के लुक में चार्जर, जैसा M21 के साथ दिया गया है। इसके अंदर भी आपको पंद्रह वाट का ही चार्जर मिलता है। तो दोस्तों देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको दोनों ही मोबाइल्स के साथ बिल्कुल एक जैसे ही मिलते हैं। टाइप सी केबल भी दी गई है और पंद्रह वाट के चार्जर मिल जाते हैं। बाकी कवर दोनों के साथ नहीं दिया गया। तो इस चीज़ में देखा जाए तो M11 ज़्यादा अच्छा है, इसकी कीमत भी एक हज़ार कम है और बॉक्स के कंटेंट्स आपको M21 की तरह मिल जाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स में आपको डिज़ाइन एक जैसा ही मिलता है लगभग। कैमरे मिल जाते हैं लेफ्ट साइड पर ऊपर की तरफ, बीच में फिंगरप्रिंट स्कैनर, लेकिन डिज़ाइन की क्वालिटी में फ़र्क है। M11 के बैक पैनल पर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है, तो इस पर स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं, लेकिन दूसरी तरफ M21 में आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। तो दोस्तों देखने में तो डिज़ाइन वैसे आपको M21 का ही ज़्यादा अच्छा मिलता है, लेकिन quality wise design M21 से ज़्यादा अच्छा है M11 का। हालांकि लुक वाइज इसका डिज़ाइन इतना अच्छा नहीं है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो M11 में आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा पाँच मेगापिक्सल का, तीसरा दो मेगापिक्सल का। इसका फ्रंट कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। वहीं दूसरी तरफ M21 में भी आपको पीछे की तरफ तीन ही कैमरे दिए गए हैं, लेकिन इसका पहला कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल।
का है, दूसरा आठ, तीसरा पाँच मेगापिक्सल का, इसका फ्रंट कैमरा है बीस मेगापिक्सल का। अब दोस्तों रेट के हिसाब से आपको M11 के अंदर कैमरे की परफॉर्मेंस नॉर्मल ही मिलती है, लेकिन ज़्यादा अच्छा कैमरा आपको दिया गया है M21 के अंदर। अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो इन दोनों मोबाइल्स में M21 ही ज़्यादा अच्छा है M11 से। इसके अलावा दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको सेम पोजीशन पर मिल जाता है बैक पैनल पे बीच में। बाकी आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे मुझे दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा M21 का, हालांकि दोनों में नॉर्मल ही डिज़ाइन है, लेकिन M21 ज़्यादा अच्छा लग रहा है लुक वाइज। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स में आपको 6.4 इंचेस के आसपास डिस्प्ले दी गई है, लेकिन सबसे बड़ी कमी M11 के अंदर ये है, इसके अंदर आपको TFT display मिलती है, एमोलेड डिस्प्ले इसमें नहीं दी गई, लेकिन दूसरी तरफ M21 में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी में कितना ज़्यादा फर्क है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स में आपको सैमसंग का वन UI दिया गया है। अंदर से चलाने में दोनों ही मोबाइल सेम लगते हैं और दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको यूज़र इंटरफेस बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है। चलाने में दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, लेकिन टच की जो स्मूथनेस है वो आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है M21 की डिस्प्ले में। इसके अलावा दोस्तों डिज़ाइन जो है डिस्प्ले का वो M21 के अंदर तो आपको काफ़ी कॉमन पुराना डिज़ाइन मिलता है नॉच वाला, लेकिन M11 के अंदर आपको पंच होल कैमरा दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। तो डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो M11 का ज़्यादा अच्छा है, लेकिन दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब दोस्तों अगर आप कलर्स देखेंगे डिस्प्ले के तो वो बहुत ज़्यादा फ़र्क दिया गया है। M21 के डिस्प्ले के कलर्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं M11 से, क्योंकि इसके अंदर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर कोई कॉम्पिटिशन नहीं है इन दोनों मोबाइल्स में, M21 ही बहुत ज़्यादा अच्छा है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले का डिज़ाइन M11 का अच्छा है, लेकिन डिज़ाइन से ज़्यादा मैटर करती है डिस्प्ले की क्वालिटी, जो आपको M21 के अंदर ही ज़्यादा अच्छी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे मिल जाती है। अच्छी चीज़ ये है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। साइडों से आपको ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन मिलता है M21 का, इसमें आपको डबल कलर दिया गया है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। हेडफोन जैक आपको M11 में ऊपर की तरफ दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो M11 में आपको मिल जाता है हेडफोन जैक। बाकी दोनों ही मोबाइल्स में आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं और चौंसठ जी बी में से आपको दोनों ही मोबाइल्स के अंदर लगभग मिलती है उनचास जी बी के आसपास। थोड़ी सी पाँच सौ छः सौ एम बी आपको और ज़्यादा मिल जाती है M11 में, लेकिन इतना ज़्यादा खास फ़र्क नहीं है। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉयड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉयड 10। इस चीज़ में दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ में आपको दिखा देता हूँ, दोनों ही मोबाइल्स अंदर से चलाने में बहुत अच्छे लगते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें बैटरी के बारे में तो M11 के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इस मोबाइल के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ M21 के अंदर आपको बैटरी दी गई है छः हज़ार एम एच की। इसके अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है, लेकिन बैटरी के अंदर आपको एम ही ज़्यादा अच्छा दिया गया है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो M11 के अंदर एक और सबसे बड़ी कमी ये है, इसके अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 450 प्रोसेसर, जो कि एक बहुत ज़्यादा नॉर्मल प्रोसेसर है, आपको छः सात हज़ार के फ़ोन में देखने को मिलता है आजकल, और इससे ज़्यादा अच्छे प्रोसेसर ही देखने को मिल जाते हैं। लेकिन M21 के अंदर आपको दिया गया है एक्सिनोस का nine six double one processor, तो ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर आपको मिलता है M21 के अंदर ही। हैंग होने की दिक्कत आपको M21 में कम देखने को मिलेगी M11 से। तो दोस्तों प्रोसेसर के अंदर भी M21 ज़्यादा अच्छा है। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपको व्हाट्सएप यूट्यूब वगैरह ही यूज़ करना है तो दोस्तों आपको M11 के अंदर दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आप एक थोड़े हैवी यूज़र हैं और आपको हैंग होने की दिक्कत नहीं चाहिए तो M11 से तो ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस आपको M21 ही देगा। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए रेट में इतना फ़र्क नहीं है, सिर्फ एक हज़ार का ही फ़र्क है। तो मैं आपसे यही कहूँगा अगर आपके लिए डिस्प्ले सबसे ज़्यादा मैटर करती है तो कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, आप M21 लीजिएगा अच्छी डिस्प्ले के लिए। और अगर आपको अच्छा कैमरा चाहिए तो कैमरे के अंदर भी इन दोनों मोबाइल्स में M21 ज़्यादा अच्छा है, आप M21 खरीदिएगा। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर तो वो भी आपको M21 के अंदर ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। M11 के अंदर काफ़ी ज़्यादा वीक प्रोसेसर है। वैसे डिज़ाइन की क्वालिटी तो M11 की ज़्यादा अच्छी है, लेकिन आप कवर के साथ M21 use कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपसे यही सजेस्ट करूंगा, इन दोनों मोबाइल्स में बिल्कुल भी कोई कंपटीशन नहीं है। हालांकि M11 का प्राइस काफ़ी ज़्यादा है तेरह हज़ार, लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा आप एक हज़ार महंगा M21 खरीदिएगा। ये मोबाइल कई ज़्यादा अच्छा है M11 से। मुझे भी दोस्तों M21 ही ज़्यादा पसंद आया, तो मैं आपसे क्लियरली सजेस्ट करूँगा M21 इस वीडियो में। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा ज़रूर व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।